Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
भिक्खु और ऋषि में क्या अंतर होता है? आपने ये दो नाम बहुत सुने होंगे, भिक्खु या भिक्खुणी या ऋषि। जो ऋषि में आधा शय होता है और षटकोण वाला जो शय होता है, ये पाली के नहीं है। सबसे पहले आप ये देखें कि एक जगह पाली में आती है जिसको इसी पत्तन मिगदाय बोलते हैं, यानी जो बनारस का, वाराणसी का या जो आज का समय काशी है, उसका जो सबसे पुराना नाम है वो है इसी पत्तन मिगदाय। यानी कि इसी पत्तन का मतलब होता है जो पाटन होता है या जिसको बोलते हैं बंदरगाह आज के समय में। तो जो जैसे आपने सुना होगा कि पत्तन का मतलब हार्बर होता है, तो जहां पर जिस नदी के तट पर सबसे ज़्यादा इसी उतरते थे, रहते थे, उसको इसी पत्तन बोलते हैं। यानी ऐसा तट, ऐसा बंदरगाह जहां पर अधिक से अधिक इसी उतरते हैं, इसलिए उसको इसी पत्तन मिगदाय बोलते थे। इसी पाली का पुराना नाम है। इसी का मतलब होता है जो अपने शरीर की ऐसी चीजों को देखता है जिसको वो आंख से नहीं देख सकता। यानी कि जैसे मन की अवस्था है या जो शरीर में तरंगें चलती हैं, जो शरीर में होता रहता है, जो शरीर के और मन के बीच में होता रहता है, जो उसको समझता है, उसको जानता है, उसको देखना शुरू करता है, उसको समझने की कोशिश करता है, उसको इसी बोलते हैं। ये बुद्ध से पुराना है मगर पाली का ही नाम है, इसलिए इसी पत्तन बोला जाता है। और इसी में जो सबसे ज़्यादा श्रेष्ठ होता है, यानी कि अपने शरीर को देखने में जो सबसे ज़्यादा अच्छा ऐसा व्यक्ति साधक हो या साधना करने वाला हो या व्यक्ति हो या महिला हो, उसको पाली के हिसाब से इसी वर बोलते हैं। इसी वर का मतलब है कि अपने शरीर को देखने वाला, उस पर अन्वेषण करने वाला, इन्वेस्टिगेट करने वाला, उसकी जानकारी रखने वाला सबसे अच्छा व्यक्ति, तो वो इसी वर हो गया। इसी वर दरअसल बुद्ध को बोला जाता है, क्योंकि बुद्ध अपने शरीर को देखने में सबसे ज्यादा माहिर थे, सम्यक सम थे, सम्मा सम थे, यानी कंप्लीट थे और पूरे थे। उन्होंने अपने शरीर के एक एक एटम को, एक एक जो परमाणु होता है या जो अणु होता है वो तरंगों में कैसे चलता है, ये इस इसी ने, यानी जो सबसे श्रेष्ठ इसी जिसको बुद्ध बोला जाता है, सम्यक संबुद्ध, उन्होंने खोजा था। इसी इसी वर को बाद में इसमें से स हटा के श किया गया और छोटे ई की जगह बड़ा ई इस्तेमाल किया गया, तो इसको ईश्वर कर दिया, यानी कि इसी वर ही ईश्वर है। और जो बड़ा इसी होता है, यानी कि महा, पाली के अंदर बड़े को महा बोलते हैं, तो महा इसी को महर्षि बोला गया, यानी महर्षि हो गया। तो ये पाली से चले हुए जो जानकारी है, जो शब्द है, मगर सबसे खास बात यह है कि बुद्ध ने इसी नहीं कहा, अपने जो डिसिपल्स थे या जो अनुयायी थे, जो शिष्य थे, उनको भिक्खु या भिक्खुणी कहा। बाद में लोगों ने कहा कि भिक्खु से और भिक्खुणी से भिक्खा बना के भिखारी बना दिया शब्द। दरअसल भिखारी जो शब्द है वो पाली का है नहीं, मगर भिक्खु का जो मतलब है, अर्थ है, वो बड़ा ऊंचा है। भिक्खु का मतलब होता है भ्रमण करते हुए या यानी कि भ्रम करते हुए शिक्षा को देना। आपने भमर सुना होगा, भमर माने भौरा होता है, भमर माने भमर चक्र भी होता है, भमर माने जो भामर पड़ती हैं, जो शादी में सात चक्कर लगाते हैं उसको भामर बोलते हैं। तो भम से बना हुआ है, भमर माने लट्टू भी होता है, यानी घूमते हुए घूमते हुए भ्रमण करते हुए शिक्षा देना, शिक्षा देना, एजुकेशन देना, ये दो शब्दों से मिलकर बना है। तो यानी कि जो घूमते हुए जाते जाते, घर जाते हुए, आते हुए, चारों तरफ घूमते हुए जो शिक्षा देते हैं, शिक्षा देते हैं, एजुकेशन देते हैं, उसको भिक्खु कहा गया। और जो महिलाएं हैं, नारी हैं, उनको भिक्खुनी कहा गया। इसमें कहीं खाना मांगने की या याचन करने वाली, या जैसे आज के समय में कहते हैं भिखारी है या भिक्खा मांगता है, क्योंकि बुद्ध के जाने के बाद जब भिक्खु और भिक्खुणी भी चले गए, भारत से मार दिए गए, भगा दिए गए, तो जो परंपरा पहले चली आ रही थी, कुछ निकम्मे लोगों ने वही कपड़े पहन के पीले रंग के और घर घर जाकर जाके खड़े हो जाते थे और भिक्खु और भिक्खुणी के पुराने रुतबे के आधार पे, जो पुरानी उनकी साख बनी हुई थी, उसके आधार पर लोग उनको खाना दे देते थे। तो वो बिना एजुकेशन के दिए, बिना पढ़ाए ही खाना खाने लगे, क्योंकि भगवान बुद्ध का ये नियम था कि जो भी भिक्खु भ्रमण करते हुए शिक्षा देगा, पहले वो पढ़ाएगा, या जो भिक्खुनी भ्रमण करते हुए, घूमते हुए, चलते हुए किसी को पढ़ाएगी, शिक्षा देगी, तो पहले पढ़ाएगी, तब उसके बाद में अगर वो जो देगा खाने में वो ग्रहण करेगी। देता है तो ठीक है, नहीं देता है तो अगले घर, अगले घर, अगले घर, पांच घर से ज्यादा नहीं। और इतना खाने से ज्यादा नहीं इकट्ठा करना कि उस दिन की ज़रूरत से ज़्यादा खाना आ जाए और वो भी संघ में खाना वापस लेके आना है, संघ में एक साथ खाने को मिलाना है और फिर खाना खाना है, ये नियम है। तो इसलिए भगवान बुद्ध ने पुराना शब्द पाली का होते हुए भी, इसी और महा इसी होते हुए भी इस शब्द को इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि उन्होंने जो डिसिपल्स बनाए, उन्होंने जो अनुयायी बनाए, जो शिष्य बनाए, वो शिष्य सारे ही एक अलग तरह का काम करते थे। जो इसी है वो वेदनाओं को जानने का काम तो करते हैं, यानी वो अन्वेषण का काम करते हैं, इन्वेस्टिगेशन का करते हैं, रिसर्च का करते हैं, सर्च का करते हैं, मगर वो लोगों को एजुकेट करने का या लोगों को पढ़ाने का काम नहीं करते। उनके गुरुकुल या उनके सेंटर होते हैं, आपने वहां जाके पढ़ना है तो आप पढ़ लीजिए, मगर वो भ्रमण करते हुए शिक्षा नहीं देंगे, आपके दरवाजे पर नहीं आएंगे पढ़ाने के लिए। बेसिकली ये बहुत बड़ा एक अंतर है। इसलिए भगवान बुद्ध के किसी भी फिलॉसफी के अंदर, किसी भी बात के अंदर इसी शब्द नहीं होता, और इसी को संस्कृत भाषा में बाद में श जोड़कर और आधा र जोड़कर, जबकि पाली के अंदर ना श है, ना षटकोण वाला श है, ना आधा र है, तो इसलिए पाली में इसको बाद में फिर ऋषि किया गया और इसी वर को ईश्वर किया गया। इसलिए जो ईश्वर है, जो इसीवर है, वो बुद्ध के लिए इस्तेमाल होता है। और अधिकतर जो वाक्य आप सुनेंगे, ईश्वर की मर्जी है, ईश्वर ऐसा करेंगे, ईश्वर वैसा करेंगे, ये उन्हीं लर्नेड लोगों के लिए हैं जो अन्वेषण करते थे, जो जानते थे। बाद में लोगों ने इसको और ज़्यादा मनगढ़ंत करके और चमत्कार के रूप में जोड़ दिया कि ईश्वर कोई ऐसा व्यक्ति बना दिया कि वो चमत्कार जानता है, सारी पावर जानता है, सारी ताकत जानता है और वो कुछ भी कर सकता है। हालांकि ऐसा आज तक कोई उदाहरण किसी ने भी बताया नहीं, किसी ने भी देखा नहीं, किसी ने भी जाना नहीं और किसी ने भी ईश्वर को आज तक दर्शन किया नहीं। दो लोग, एक लोग दुनिया में ऐसा कोई नहीं है पूरी दुनिया में जिस ईश्वर को गॉड कहा जाता है या गॉड के नाम से बदल दिया गया है, उसको किसी ने देखा हो। मगर इसी, इसीवर और भिक्खु और भिक्खुणी ये सब लोगों ने देखे हैं, ये आज भी होते हैं। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam.